Welcome to onlyias। स्वागत है आप सभी लोगों का current affairs revision for prelims 2021 में। Science and Tech के current affairs के रिवीजन का ये हमारा नौवां लेक्चर है। आज के इस सेशन में हम मई महीने के आर्ट एंड कल्चर के current affairs को रिवाइज करेंगे। इस सेशन का first important article pink moon 2021 के बारे में है। 26 अप्रैल 2021 को लोगों ने एक सुपर मून या पिंक मून देखा, ऐसा न्यूज में निकल के आया। एक्चुअली में पिंक मून जैसा कुछ होता नहीं है और ना ही मून पिंक होता है। नाम दिया गया पिंक मून, ये एक सुपर मून था। अब सुपर मून होने का मतलब क्या होता है, लेट मी टेल यू। देखिए, जो अर्थ है उसका एक नेचुरल सैटेलाइट है चांद। चांद धरती के चारों ओर स्फेरिकल वे में चक्कर नहीं लगाता, बल्कि जो उसका पाथवे है वो एलिप्टिकल है। एलिप्टिकल पाथवे में होता यह है कि एक हिस्सा दूर होगा, एक हिस्सा नजदीक होगा। तो देखिए, एक ओर चांद धरती से नजदीक होता है और दूसरी ओर दूर होता है। तो जिस ओर चांद धरती से दूर होता है उसे अपोजी कहते हैं और जिस ओर चांद धरती से पास होता है उसे पेरिजी बोलते हैं। तो जब चांद धरती के पास होता है, यानी कि पेरिजी वाली इस पोजीशन पे या यहां पर या यहां पर, तो वो लगभग नॉर्मल कंडीशन में या अपोजी की तुलना में 14% ज्यादा बड़ा दिखता है और 30% ज्यादा ब्राइटर या चमकदार दिखता है। अब ऐसे चांद यहां से आकर गुजर जाए लेकिन उस दौरान हमें चांद पूरा दिख ही ना रहा हो तो हम उसे सुपर मून नहीं कह सकते। लेकिन कुछ कंडीशंस ऐसी बनती हैं जब चांद पेरिजी पर होता है और फुल मून होता है, यानी कि पूर्णिमा होती है, तब हमें एक्चुअली में उसका ये जो 14% इंक्रीज्ड साइज है या 13% मोर ब्राइटनेस है वो फील होती है। कुल मिला के चांद पेरिजी पर हो और फुल मून हो तब आप उसे सुपर मून कहते हैं। इतनी बात अगर आपको समझ में आ गई तो आगे आप समझ लेंगे। अब सुपर मून ये term for the first time 1979 में एक एस्ट्रोलॉजर थे रिचर्ड नोले, उन्होंने ये टर्म बोला था। तो देखिए, सुपर मून वो फुल मून या न्यू मून होता है जो पेरिजी पर हो। अब देखिए, फुल मून होगा तो हमें दिखेगा, न्यू मून होगा तो वो दिखेगा ही नहीं, वो सुपर मून होगा भी तो भी हमें नहीं दिखेगा। सुपर मून थोड़ा बड़ा और ज्यादा ब्राइटर दिखता है, ये हमने देखा। वैसे सामान्य आंख से हमें समझ में नहीं आएगा, लेकिन अगर कोई पहले से बता दे कि नहीं ये बड़ा है और ज्यादा चमकदार है तो फील होता है कि हाँ ज्यादा बड़ा दिख रहा है। पिंक मून इसलिए नहीं कहते क्योंकि पिंक कलर का दिखता है। एक्चुअली में इसे एक नाम दिया गया है फ्लावर के ऊपर, पिंक वाइल्ड फ्लावर, जो कि हमें नॉर्थ अमेरिका में देखने को मिलता है। ये अप्रैल के मंथ में फ्लावर कर जाते हैं पिंक कलर के। तो इसी पिंक कलर के फ्लावर के ऊपर इस महीने में दिखने वाले जो सुपर मून है उन्हें पिंक मून नाम दे दिया गया।
फर्दर ये जो नाम है कुछ और भी है, like sprouting grass moon, egg moon, Paschal moon या फिश मून, ये नाम भी पुकार दिए जाते हैं। ऐसा नहीं कि वो फिश मून बोल दिया तो फिश की तरह दिखने लगेगा, नाम दे दिया गया है बस, बाकी वो पिंक कलर का दिखता नहीं है। ब्लू मून, ब्लू मून भी ब्लू कलर का नहीं होता। अगर एक कैलेंडर मंथ में, ग्रेगोरियन कैलेंडर में आपको दो फुल मून यानी कि पूर्णिमा दिख जाए तो जो दूसरा वाला होगा उसे ब्लू मून कहा जाएगा। ब्लड मून, हाँ ब्लड मून रेड कलर का दिखता है, इतनी सी बात है। पिंक मून या ब्लू मून पिंक या ब्लू नहीं होते, लेकिन ब्लड मून रेड कलर का होता है। इसका रीजन है ब्लड मून होने का। देखिए, जब कंप्लीट लूनर एक्लिप्स हो यानी कि चंद्र ग्रहण लग जाए, उसमें होता यह है कि सन और मून के बीच में अर्थ आ जाती है, तो सन की रोशनी सीधे सीधे मून के ऊपर पड़ती नहीं है, साइड साइड से जो रोशनी क्रॉस कर पाती है वही मून तक पहुंचती है। तो जो ब्लू लाइट होती है वो एटमॉस्फेयर में फैल जाती है और केवल जो रेड शेडोड कलर होता है वो मून तक पहुंचता है, वही हमारी आईज को विजिबल होता है। इसीलिए हमें जो चांद है वो रेड कलर का दिखाई पड़ता है। तो जो एयर मॉलिक्यूल्स होते हैं ब्लू कलर के, वो तो स्कैटर्ड हो जाते हैं, बिखर जाते हैं, और रेड कलर की जो लाइट है वो मून तक पहुंचती है, तो इसलिए हमें वो रेड दिखता है। ये बात हम कर चुके हैं। ब्लड मून कई बार डस्ट, स्मोक या हेज की वजह से भी दिख जाता है। ठीक है, हमारा जो अगला आर्टिकल है वो तिहाने मॉड्यूल के बारे में है। देखिए, ये है इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन, एक ऐसा सैटेलाइट जो अंतरिक्ष में तैर रहा है लोअर अर्थ ऑर्बिट में, मतलब साढ़े तीन सौ से साढ़े चार सौ किलोमीटर के बीच। ये पंद्रह से सोलह चक्कर लगा लेता है अर्थ का पूरे दिन में। उन्नीस सौ अट्ठानवे में इसे लॉन्च किया गया था और सन 2000 के बाद लगातार कोई ना कोई यहां पर रह रहा है। ये कोलैबोरेटिव एफर्ट है, किसी एक कंट्री का ये एफर्ट नहीं है। रेदर इसमें नासा यानी कि यूएसए, रॉसकॉमोस यानी कि रशिया, जाक्सा जापान, ईएसए यूरोप और सीएसए यानी कि कनाडा, इन सभी ने मिलकर इसे लॉन्च किया था। सभी लोग इसका इस्तेमाल करते हैं, बाकी के देश भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं इफ दे हैव कैपेबिलिटी. लेकिन ये इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन चलेगा कितने दिन, ये सवाल है ना। ये 22 सालों से ऑपरेशनल है। 2025 के आसपास बताया जा रहा है कि इसकी ऑपरेशनल कैपेबिलिटी खत्म हो जाएगी या कम हो जाएगी, हो सकता है उसके बाद इसे डाइफंक्शनल कर दिया जाए। इन दैट केस कई सारे और इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन बनाने की तैयारी चल रही है। ऐसा ही प्रयास चाइना भी कर रहा है। चाइना तैयारी में है कि वो अपना एक इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन बनाएगा आईएसएस की तर्ज पर। हालांकि वो आईएसएस जितना बड़ा नहीं होगा, वो छोटा होगा। अब चूंकि स्पेस स्टेशन बहुत बड़े होते हैं तो कोई रस्सी से एक बार में खींच के तो लोअर अर्थ ऑर्बिट में इसे पहुंचा नहीं देगा, तो ये मॉड्यूल के फॉर्म में यानी कि छोटे-छोटे हिस्सों में कई सारे मिशंस में भेजे जाते हैं।
तो कई सारे मिशंस में जो पहला मिशन है उसे अभी लॉन्च किया गया है चाइना के द्वारा, जिसमें वो अपना कोर मॉड्यूल इस अपने इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन का भेजने वाले हैं। ये टी शेप में होगा और ये है कोर मॉड्यूल। यहीं से इस पूरे स्पेस स्टेशन को मैनेज किया जाएगा और कोई जो एस्ट्रोनॉट्स हैं वो जाते हैं तो वो यहीं पर रहेंगे। बाकी ये लैब्स वगैरह हैं जहां पर एक्सपेरिमेंट्स वगैरह होंगे, ठीक है। चाइना ने इसे नाम दिया है टियांगोंग, जिसका मतलब होता है हेवनली प्लेस या फिर स्वर्ग कह लीजिए। Long March five B Y two rocket से इसे लॉन्च किया गया है इस तियाने मॉड्यूल को वेंगचांग स्पेसक्राफ्ट लॉन्च साइट से। ये डेफिनेटली आपको याद रखने की आवश्यकता नहीं है, लेकिन ये चूंकि एक स्पेस स्टेशन है तो आपको डेफिनेटली इसके बारे में जानना चाहिए। जो तियाने मॉड्यूल होगा वो मैनेजमेंट और कंट्रोल हब की तरह काम करेगा। कई सारे और मॉड्यूल्स भेजे जाएंगे जिनसे मिलकर ये पूरा स्पेस स्टेशन बनेगा। लार्जेस्ट स्पेसक्राफ्ट होगा जिसे चाइना ने अभी तक डेवलप किया है, टी शेप में होगा, लो अर्थ ऑर्बिट में जाएगा, 340 किलोमीटर से 450 किलोमीटर का ये पूरा रीजन होता है। कहा जा रहा है कि 10 साल के लिए ऑपरेशनल रहेगा, अगर सब कुछ ठीक रहा तो ये 15 सालों के लिए भी ऑपरेशनल हो सकता है। चाइना का ये जो स्पेस स्टेशन होगा वो आईएसएस का कॉम्पिटिटर होगा और आईएसएस बहुत दिन तक नहीं चलेगा, 2025 से 2030 के बीच में ये डेफिनेटली डाइफंक्शनल हो जाएगा। आईएसएस कोलैबोरेटिव एफर्ट है, ये हम डिस्कस कर चुके हैं। आर्टिकल इबोला वायरस डिसीज के बारे में है। डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो ने अभी ऑफिशियली ये डिक्लेयर कर दिया है कि उनके यहाँ से जो ट्वेल्थ इबोला वायरस का आउटब्रेक था वो समाप्त हो चुका है। इसके पहले कि हम आगे बढ़ें और समझें कि इबोला वायरस डिसीज होती क्या है, आप लोकेशन देखिए डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो यानी कि डीआरसी की। ये है ओवरऑल पूरा अफ्रीका, बिल्कुल यहाँ सेंटर में आपको DRC Democratic Republic of Congo मिलेगा। लार्जर मैप आप यहाँ पर देख सकते हैं। ये अटलांटिक ओशन को भी टच करता है बिल्कुल छोटे से लोकेशन पर, ठीक है, यहाँ पर। तो ये एक लैंड लॉक्ड कंट्री नहीं है। बाकी पड़ोसी देशों में कुछ देश हैं, देख लीजिए, South Sudan, Central African Republic, Republic of Congo, यहाँ पर युगांडा है, ये रवांडा है, ये बुरुंडी है, ये तंजानिया है, ये जाम्बिया है, ये अंगोला है, ये सब इसके पड़ोसी देश हैं। बात करते हैं इबोला वायरस डिसीज के बारे में। इसे इसके पहले इबोला हेमोरेजिक फीवर के नाम से भी पुकारा जाता था। काफ़ी ज़्यादा खतरनाक होता है ये ह्यूमंस में और जो मोर्टेलिटी रेट है वो काफ़ी ज़्यादा होता है। ओरिजिन की बात करें तो फॉर द फर्स्ट टाइम इसे डिस्कवर किया गया था 1976 में। इबोला नाम की एक नदी है डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो में, उसके नज़दीक में, और इसी रिवर के नाम पर ही इस वायरस को इबोला वायरस कहा जाने लगा। ट्रांसमिशन की बात करें तो जो वाइल्ड एनिमल्स होते हैं उनसे ये इंसानों में आता है, इस पर्सपेक्टिव से आप इसे जोनोटिक कह सकते हैं। उसके बाद ये ह्यूमन टू ह्यूमन ट्रांसमिशन में भी कैपेबल है। किसी भी एक इंसान से जो इन्फेक्टेड है उसके जो फ्लूइड्स हैं, चाहे वो नाक का हो, मुंह का हो, आंख का हो, अगर वो किसी दूसरे व्यक्ति के कांटेक्ट में जाता है तो उसे भी इबोला वायरस का खतरा होता है। सिम्टम्स की बात करें तो सडन फीवर, बहुत ज़्यादा वीकनेस, मसल में पेन, सोर थ्रोट, इसके बाद वॉमिटिंग, डायरी डायरिया, इंटरनल और एक्सटर्नल ब्लीडिंग, ये इसके कई सारे सिम्टम्स हैं। प्रिवेंशन की बात करें तो कम्युनिटी इंगेजमेंट बिल्कुल की है, बिल्कुल वैसे ही जैसे कि कोविड नाइन्टीन में ज़रूरी होता है कि सभी लोग मिलकर इसे रोकने का प्रयास करें। किसी एक व्यक्ति के प्रयास से कुछ नहीं होगा, बिल्कुल सेम केस इबोला के साथ होता है। मतलब अगर कोई व्यक्ति इन्फेक्टेड है, उसकी मौत हो जाती है तो बहुत ही प्रिकॉशन के साथ उसे बरी किया जाए। बाकी अगर कोई व्यक्ति सिम्टम्स में है तो उसे तुरंत प्रिकॉशन के साथ ट्रीट किया जाए। लोग हाथ वगैरह धोते रहें। कोविड की तरह इसे भी अच्छी तरीके से ध्यान में रखना पड़ता है। केस मैनेजमेंट अच्छा हो, सर्विलांस अच्छा हो, कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग की जाए, किससे किस पर फैल रहा है, लेबोरेटरी सर्विस अच्छी हो, सोशल मोबिलाइजेशन को कंट्रोल किया जाए तो इबोला वायरस को कंट्रोल कर सकते हैं। ट्रीटमेंट की बात वही है कि कोई प्रूवन ट्रीटमेंट तो है नहीं इसका। अगर किसी व्यक्ति को इबोला वायरस का इन्फेक्शन होता है तो कोशिश की जाती है कि उसका रिहाइड्रेशन किया जाए, डिहाइड्रेशन ना होने पाए, बॉडी साल्ट की कमी ना होने पाए। स्पेसिफिक सिम्टम्स जो आ रहे हैं लाइक ब्लड प्रेशर कम हो रहा है, वॉमिटिंग हो रही है, डायरिया हो रहा है या कोई और इन्फेक्शन हो रहा है, तो आप उसे ट्रीट कर दें। ऐसे ही ट्रीट करने की कोशिश की जाती है जैसे राइट now Covid को ट्रीट करने की कोशिश की जा रही है। वैक्सीन एक है जो इन्वेस्टिगेशनल वैक्सीन है, खैर काफ़ी हद तक वर्क कर रही है, नाम है आर वी एस वी ज़ेबो। ये काफ़ी सेफ और प्रोटेक्टिव रही है इबोला वायरस के खिलाफ। वैसे इबोला वायरस डिसीज में जो फर्टिलिटी रेट है वो पचास परसेंट के आसपास है, मतलब फिफ्टी परसेंट चांस होता है कि व्यक्ति की मृत्यु हो जाएगी। अलग अलग जगहों पर जहां जहां आउटब्रेक हुए हैं पच्चीस परसेंट से नब्बे परसेंट तक मोर्टेलिटी रही है इस डिसीज में। कई सारे देश जो इससे प्रभावित रहे हैं जैसे Sudan, Democratic Republic of Congo, Gabon, Republic of Congo, ये कई सारे देश हैं जो इस डिसीज से प्रभावित रहे हैं। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल आर ट्वेंटी वन या मैट्रिक्स एम के बारे में है। दोनों नाम हैं। ये है क्या? ये मलेरिया की एक वैक्सीन है जो हाल फिलहाल में काफी न्यूज में आई है। इनका फेज टू का जो क्लिनिकल ट्रायल है वो काफी सक्सेसफुल रहा है। ऐसा नहीं कि इसके पहले मलेरिया की कोई वैक्सीन थी नहीं, थी। आर टी एस एस नाम की एक वैक्सीन थी जो तीस सालों के रिसर्च के बाद तैयार की गई थी। इसे तैयार करने में कई सारी एंटिटीज ने काफी मदद करी थी, जैसे Walter Reed Institute of Research, GlaxoSmithKline, Bill and Melinda Gates Foundation. उन्होंने एक इनिशिएटिव चलाया था, पाथ मलेरिया वैक्सीन इनिशिएटिव। उसी के तहत इस आर टी एस एस को डेवलप किया गया था। इसके साथ दिक्कत यह है, डब्ल्यू एच ओ ने बोला है कि किसी भी वैक्सीन को हम अप्रूवल तब देंगे या सेफ तब मानेंगे जब उसमें कम से कम पचहत्तर परसेंट की इफिशियंसी हो, जबकि इस आर टी एस एस की जो इफिशियंसी थी वो महज पचपन परसेंट की थी। काफी रिसर्च के बाद भी बहुत इफिशियंसी मलेरिया के लिए नहीं आ पाई थी। आज हम कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन के लिए परेशान हैं, लेकिन हम में से बहुत कम लोगों को ये पता होता है कि मलेरिया की हमारे पास बहुत इफिशियंट या बहुत इफिकेसी वाली वैक्सीन अवेलेबल नहीं है। खैर, अच्छी बात यह है कि अभी ये जो आर ट्वेंटी वन या मैट्रिक्स एम वैक्सीन है, इसने सतहत्तर परसेंट की जो इफिकेसी है वो दिखाई है। मतलब पचहत्तर परसेंट का जो एक लाइन है, बाउंड्री लाइन है डब्ल्यू एच ओ के द्वारा जो दी गई है इफिकेसी की, उसे इन्होंने क्रॉस कर लिया। अभी वर्क कैसे करता है? फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये प्लाज्मोडियम फाल्सीपेरम मलेरिया पैरासाइट को लिवर में एंटर करने से रोकता है, जो उसके डेडली इफेक्ट्स होते हैं ह्यूमन बॉडी उससे भी बच पाती है। फर्दर प्लाज्मोडियम फाल्सीपेरम बॉडी में एंटर करने के बाद कई सारे स्टेजेस पर जाता है, तो लिवर स्टेज पर वो जो प्रोटीन जनरेट करता है ये उसको भी टारगेट करता है। देखिए, अभी तक केवल आर टी एस एस ही वैक्सीन थी जो बच्चों में मलेरिया को रोक पाती थी, बट हमारे पास अब एक और वैक्सीन है। जो नया वर्जन है ये एक्चुअली में आर टी एस एस का ही डेवलप्ड वर्जन है, उसी को और बेहतर करके आर ट्वेंटी वन मैट्रिक्स एम बनाया गया है। इसे डेवलप किसने किया है? यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड के साइंटिस्ट ने इसको डेवलप किया है, उसी जगह पर जहां पर एस्ट्राजेनेका ने कोविड नाइनटीन वैक्सीन को डेवलप किया था। हालांकि एस्ट्राजेनेका का इसमें रोल नहीं है, इसे यूनिवर्सिटी ऑफ ऑक्सफोर्ड के रिसर्चर्स ने ही तैयार किया है। 75% एफिशिएंसी है, ये इस पर हमारी बात हो चुकी है। हमारा next article positron excess phenomena के बारे में है। कॉन्टेक्स्ट क्या है? रमन रिसर्च इंस्टीट्यूट आरआरआई जो कि बेंगलुरु में सिचुएटेड है, वहां के रिसर्चर्स ने अभी एक मिस्ट्री को सॉल्व किया है। जो एंटी मैटर काउंटर पार्ट है इलेक्ट्रॉन का, वो है पॉजिट्रॉन, और पॉजिट्रॉन एक्सेस फेनोमेना, इसके बारे में जो भी मिस्ट्रीज वगैरह अभी तक चली आ रही थी, क्लैरिफिकेशंस नहीं था, उसके बारे में उन्होंने कुछ बताया है। समझते हैं पॉजिट्रॉन क्या है, इसका एक्सेस फेनोमेना क्या है, लेकिन उसके पहले एंटी मैटर क्या होते हैं। पौराणिक कथाओं में कहा गया है कि देवता और दैत्य थे। कहा जाता है कि भगवान है तो भूत भी हैं। लोग कहते हैं अच्छा है तो बुरा भी है, तो मामला बिल्कुल वही है, मैटर है तो एंटी मैटर भी है। लेकिन सवाल ये नहीं है कि एंटी मैटर है या नहीं है, सवाल ये है कि कहाँ है। एंटी मैटर जो है उसके बारे में कहानी बिल्कुल वही है। जब यूनिवर्स का निर्माण हुआ, एक बिग बैंग हुआ, एक बहुत बड़ा विस्फोट। ये कहा जाता है कि जब ये बिग बैंग हुआ, जब ये पूरा विस्फोट हुआ, तो जितनी मात्रा में मैटर निकला उतनी ही मात्रा में एंटी मैटर निकला। मैटर हमें दिखता है जिससे ये पूरा यूनिवर्स बना हुआ है, जो कुछ हम जानते हैं उसकी बात हो रही है, लेकिन एंटी मैटर कहाँ चला गया, वो हमें नहीं मिला। वो हमें क्यों नहीं मिला? मतलब अगर बिग बैंग के समय दोनों इक्वल अमाउंट में निकले तो मैटर है और एंटी मैटर नहीं है, तो क्यों नहीं है? ये बड़ा सवाल है। इसका जवाब क्या हो सकता है मैं आपको बताता हूं। बिफोर that आप कुछ बातें और समझिए। देखिए, मैटर और एंटी मैटर में एटॉमिक लेवल पे, सब एटॉमिक लेवल पे डिफरेंस होता है। लाइक लिथियम एटॉम आप पकड़ लीजिए, लिथियम एटॉम में आपको प्रोटॉन मिलेगा with positive charge plus neutron में कोई चार्ज नहीं होता, सर्कुलेट कर रहा होता है electron with minus charge. Anti lithium या आप इसे एंटी मैटर कह लीजिए, इसमें जो डिफरेंस होता है वो सब एटॉमिक लेवल पे चार्जेस में होता है। लाइक प्रोटॉन की जगह पे यहां होता है एंटी प्रोटॉन, प्रोटॉन में प्लस चार्ज होता है, इसमें माइनस चार्ज होगा। न्यूट्रॉन में कोई चार्ज नहीं होता तो एंटी न्यूट्रॉन में भी कोई चार्ज नहीं होगा। इलेक्ट्रॉन की जगह पे एंटी मैटर में होता है पॉजिट्रॉन, इलेक्ट्रॉन पे माइनस चार्ज होता है तो उसका उल्टा पॉजिट्रॉन पे प्लस चार्ज होता है। इस कहानी का जो हीरो है वो ये पॉजिट्रॉन है।
तो मैटर और एंटी मैटर में जो डिफरेंस है वो सिर्फ इतना ही है कि सब एटॉमिक लेवल पे जो चार्जेस होते हैं वो ऑपोजिट होते हैं। बाकी मास मैटर में भी होता है, एंटी मैटर में भी होता है। ग्रेविटी के रूल्स जिस तरीके से मैटर पे वर्क करते हैं बिल्कुल वैसे ही एंटी मैटर पे वर्क करते हैं। लाइक लिथियम, लिथियम का जो एंटी लिथियम होगा उसमें भी मास होगा, वो भी ग्रेविटी पे वैसे ही अट्रैक्ट करेगा, वैसे ही बिहेव करेगा जैसे कि लिथियम करता है, और कोई अंतर नहीं आएगा। दोनों के साथ दिक्कत यह है कि जब भी मैटर और एंटी मैटर आपस में टकराते हैं तो एक एनिहिलेशन होता है, विस्फोट होता है। विस्फोट होने पे क्या होता है कि बहुत सारी एनर्जी रिलीज होती है गामा रेज के फॉर्म में और ये पूरी तरीके से खत्म हो जाता है। मतलब कि मैटर भी खत्म हो जाएगा और एंटी मैटर भी खत्म हो जाएगा। दैट्स वाई साइंटिस्ट इसमें बहुत ज्यादा अट्रैक्ट होते हैं, क्योंकि ये प्योर सोर्स ऑफ एनर्जी है। पूरा कंपोनेंट पूरी तरीके से एनर्जी में कन्वर्ट हो जाता है। मतलब अगर आप एक एटॉम बॉम्ब फोड़ते हैं तो उसमें भी 8 से 10% जो मैटर होता है उसका ही इस्तेमाल होता है एनर्जी प्रोड्यूस करने के लिए, बाकी सब वेस्ट हो जाता है। लेकिन यहां ऐसा नहीं है। जब मैटर और एंटी मैटर आपस में टकराते हैं तो कंप्लीट एनर्जी का जनरेशन होता है, बहुत बड़ी मात्रा में एनर्जी का जनरेशन होता है और दोनों ही कंपाउंड्स पूरी तरीके से खत्म हो जाते हैं, समाप्त हो जाते हैं। इसे कहा जाता है एनिहिलेशन। बिल्कुल वैसे ही कि जब देवता और दैत्य आपस में मिलते हैं तो झगड़ा हो जाता है, लड़ाई हो जाती है, बिल्कुल वैसे ही जब मैटर और एंटी मैटर आपस में टकराते हैं। तो अब आपको समझ में आ रहा होगा कि जब बिग बैंग के समय पे दोनों ही प्रोड्यूस हुए, मैटर और एंटी मैटर, तो एंटी मैटर कहां चला गया? इसके बारे में दो थियरीज हैं। एक तो ये कहती है कि इंसिडेंटली जो मैटर था वो एंटी मैटर से ज्यादा प्रोड्यूस हुआ, तो एंटी मैटर ने इक्वल अमाउंट में मैटर से कोलाइड करके, एनिहिलेशन करके मैटर को खत्म कर दिया। मतलब मैटर और एंटी मैटर दोनों खत्म हो गए। जो एक्सेस में मैटर था वो बचा रह गया और उसी से हमारा यूनिवर्स बना है। एक तो थियरी ये है कि एंटी मैटर कहां गया। दूसरी थियरी ये है कि हो सकता है कि एंटी मैटर यूनिवर्स में अभी भी एग्जिस्ट करता हो, एंटी मैटर के प्लैनेट्स हों, सैटेलाइट्स हों, स्टार्स हों, and may be anti matter से बनी हुई पूरी की पूरी गैलेक्सी हो, लेकिन वो हमारी पहुंच से बहुत ज्यादा दूर है, हम उनके बारे में बिल्कुल नहीं जानते और वो मैटर से बने इस यूनिवर्स के कॉन्टैक्ट में नहीं है, क्योंकि अगर वो दोनों कॉन्टैक्ट में आएंगे तो ब्लास्ट कर जाएंगे, पूरी तरीके से खत्म हो जाएंगे। तो ये दो थियरीज हैं कि एंटी मैटर कहाँ गया। एक थियरी कहती है कि खत्म हो गया, एक थियरी कहती है कि अभी भी है, हमारी पहुंच से या मैटर वाले यूनिवर्स से दूर है। तो ये तो समझ में आ गया कि एंटी मैटर क्या होता है, नॉर्मल मैटर से ऑपोजिट होता है, सब एटॉमिक लेवल पे चार्जेस में डिफरेंस होता है। जो इलेक्ट्रिकल चार्जेस होते हैं वो ऑपोजिट होते हैं, रिवर्स होते हैं। यहां पे जो सारी बातें हो रही हैं वो पॉजिट्रॉन के बारे में हो रही हैं। पॉजिट्रॉन एंटी इलेक्ट्रॉन है, इलेक्ट्रॉन का उल्टा। जिस तरीके से इलेक्ट्रॉन में मास होता है बिल्कुल वैसे ही पॉजिट्रॉन में भी होता है, बस चार्ज का अंतर है। इलेक्ट्रॉन में माइनस चार्ज होता है, पॉजिट्रॉन में प्लस चार्ज होता है। पॉजिट्रॉन एक्सेस का क्या मतलब है? जैसे कि हम बात कर रहे थे कि anti matter pure source of energy है, मतलब एक ग्राम आपको एंटी मैटर मिल जाए तो दुनिया भर में जितने एटॉम बॉम्ब्स हैं उससे ज्यादा एनर्जी वो प्रोड्यूस कर सकता है।
अब यहां पर देखिए, साइंटिस्ट ने ऑब्जर्व किया कि यूनिवर्स में जो पॉजिट्रॉन वो ऑब्जर्व कर रहे हैं वो ज्यादातर 10 जीईवी से 300 जीईवी के बीच के हैं। 300 जीईवी के ऊपर की एनर्जी वाले पॉजिट्रॉन्स बहुत कम दिख रहे हैं। 10 जीईवी से 300 जीईवी के बीच के पॉजिट्रॉन्स का ज्यादा दिखना, इसे ही पॉजिट्रॉन एक्सेस कहा गया। जीईवी का मतलब है गीगा इलेक्ट्रोवोल्ट, एक यूनिट है सब एटॉमिक पार्टिकल्स की एनर्जी को मेजर करने की। 10 जीईवी कितना होगा अगर समझना चाहें तो इस एनर्जी को स्टोर करने के लिए आपको 10 अरब वोल्ट की बैटरी चाहिए होगी, 10 बिलियन वोल्ट की बैटरी। तो पॉजिट्रॉन एक्सेस का मतलब यही है कि 10 जीईवी से 300 जीईवी के बीच के पॉजिट्रॉन्स ज्यादा दिख रहे हैं, उसके ऊपर वाले कम दिख रहे हैं। यही है पॉजिट्रॉन एक्सेस। कारण क्या है ये समझ में नहीं आ रहा था, इस रिसर्च में यही कारण उन्होंने बताया। अब देखिए ये पॉजिट्रॉन्स आते कहां हैं, कैसे निकलते हैं पॉजिट्रॉन्स। देखिए हमारी जो आकाशगंगा है मिल्की वे, वो जाइंट क्लाउड से घिरी हुई है जो मॉलिक्यूलर हाइड्रोजन से बने हुए हैं। हम इन क्लाउड्स की बात कर रहे हैं। कई बार जो गैलेक्सीज होती हैं वो ऐसे क्लाउड से घिरी हुई होती हैं। ये क्लाउड्स जो होते हैं बहुत मैसिव होते हैं, ये हमारे सन के मास से 10 मिलियन टाइम्स ज्यादा बड़े हो सकते हैं, ज्यादा भारी हो सकते हैं और 600 लाइट ईयर्स तक फैले हुए हो सकते हैं। मतलब बहुत बड़े हिस्से को ये घेर के रखते हैं किसी भी गैलेक्सी के। जो मिल्की वे होता है वो एक ह्यूज कलेक्शन होता है स्टार का, डस्ट का, गैस का। अब देखिए मिल्की वेज में सुपरनोवा एक्सप्लोजन्स होते हैं। जो स्टार्स होते हैं वो बनते हैं और मर जाते हैं। जब कोई स्टार मरता है तो उसकी सारी एनर्जी उस स्टार में ही गिर जाती है। उससे एक बहुत बड़ा एक्सप्लोजन होता है जिसे सुपरनोवा एक्सप्लोजन कहा जाता है। उस एक्सप्लोजन के दौरान कॉस्मिक रेज निकलती हैं। जब कोई तारा मरता है और सुपरनोवा एक्सप्लोजन होता है तो उसमें कॉस्मिक रेज निकलती हैं। कॉस्मिक रेज क्या होती हैं? ये सोलर सिस्टम से के बाहर से आने वाले हाई एनर्जी पार्टिकल्स होते हैं। कॉस्मिक का मतलब यही है कि वो हमारे सोलर सिस्टम के बाहर से आते हैं। ये स्टार से ओरिजिनेट हो सकते हैं और कई बार ये अर्थ के एटमॉस्फेयर से आके टकराते हैं, जिससे सैटेलाइट्स वगैरह या अदर मशीनरीज वगैरह भी खराब हो जाती हैं। तो आपने मतलब समझ लिया कॉस्मिक रेज का। तो सुपरनोवा एक्सप्लोजन के दौरान ये कॉस्मिक रेज निकलती हैं और कई बार ये बहुत दूरी तक ट्रेवल करती हैं और अर्थ तक भी आती हैं, जैसे कि बात हो रही थी। लेकिन हमारे मिल्की वे में ये जो क्लाउड्स हैं ये इस कॉस्मिक रे को रोकते हैं और जब ये कॉस्मिक रेज इस क्लाउड से टकराती हैं तो इलेक्ट्रॉन्स और पॉजिट्रॉन्स पैदा होते हैं। ये इलेक्ट्रॉन्स और पॉजिट्रॉन्स जब फर्दर कॉस्मिक रेज के फॉर्म में ट्रेवल करना शुरू करते हैं तो वो इन जाइंट क्लाउड से टकराते हैं और ये क्लाउड्स उनकी एनर्जी को सोख लेते हैं। मतलब क्लाउड्स इनकी एनर्जी से खुद को एनर्जाइज करते हैं। यही कारण है कि 300 जीईवी से ज्यादा एनर्जी वाले पॉजिट्रॉन्स हम अर्थ से ऑब्जर्व ही नहीं कर पा रहे हैं, क्योंकि इनकी एनर्जी तो ये क्लाउड्स सोख ले रहे हैं। हाँ, कई बार ऐसा होता है कि ये पॉजिट्रॉन्स इन क्लाउड्स से एनर्जी सोख लेते हैं। उस केस में 300 जीईवी से ज्यादा एनर्जी वाले जो पॉजिट्रॉन्स हैं वो हम ऑब्जर्व कर पाते हैं।
तो रमन रिसर्च इंस्टीट्यूट के जो रिसर्चर्स हैं उन्होंने यही कंक्लूजन निकाला कि बिकॉज ऑफ दीज क्लाउड्स जो इन पॉजिट्रॉन्स की एनर्जी को सोख ले रहे हैं, हमें ज्यादातर पॉजिट्रॉन्स जो ऑब्जर्वेंस में आ रहे हैं वो 10 जीईवी से 300 जीईवी के बीच में है। दैट्स वाई इसे पॉजिट्रॉन एक्सेस फिनोमेना कहा गया।
अगला आर्टिकल बात करता है क्रू टू मिशन के बारे में। चार एस्ट्रोनॉट्स को इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में फ्लोरिडा से ले जाया जाएगा, जो कि नासा के मिशन के थ्रू जाएगा, लेकिन इनकी पार्टनरशिप स्पेस एक्स के साथ होगी। इससे पहले भी स्पेस एक्स के साथ इन्होंने मिशन किया था, डेमो टू, जो आपने कवर किया ही होगा। ये मिशन है क्रू टू, तो कमर्शियल क्रू प्रोग्राम है। क्या खास बात है इस कमर्शियल क्रू प्रोग्राम की? पहले तो ये जानिए कि नासा एक गवर्नमेंट बॉडी है, जो अमेरिकन स्पेस एजेंसी है वो है ये। स्पेस एक्स असल में एक प्राइवेट स्पेस एजेंसी है। इलॉन मस्क इनके इनके सीईओ हैं, काफ़ी न्यूज़ में रहते हैं वो। तो स्पेस एक्स एक प्राइवेट कंपनी है। तो पहले नासा खुद अपने रॉकेट्स छोड़ती थी, खुद अपने एस्ट्रोनॉट्स को अंतरिक्ष में ले जाया करती थी। फिर नासा ने बोला कि अब ये हम ये काम नहीं करेंगे, हमें रिसर्च पे फोकस करना है, ये रॉकेट्स पे बैठा के एस्ट्रोनॉट को ले जाने का झमेला हमें चाहिए नहीं। तो ये काम जो रॉकेट्स को ले जाना है अंतरिक्ष तक, वो काम प्राइवेट कंपनीज के लिए उन्होंने कहा कि हम छोड़ देंगे। तो इन्हें पार्टनरशिप की कुछ प्राइवेट कंपनीज के साथ, जो थी स्पेस एक्स, बोइंग, इन कंपनीज के साथ। तो सबसे पहले स्पेस एक्स ने दो astronaut already international space station तक छोड़े। तो वहाँ से हुआ क्या कि वहाँ एक प्राइवेट सेक्टर भी के लिए स्पेस क्रिएट हुआ, प्राइवेट सेक्टर काम करना शुरू कर दिए। नासा ने बहुत पहले ही अपने सैटेलाइट्स को, अपने एस्ट्रोनॉट्स को लॉन्च करना, वो जो लॉन्चिंग कैपेसिटी थी वो काम करना बंद कर दिया था। तो पिछले कुछ सालों से नासा रशिया के सोयूज टू रॉकेट का इस्तेमाल करती थी, राइट। अब जो है स्पेस एक्स का इस्तेमाल किया गया, जो फाल्कन रॉकेट है वो। तो ये बेसिक सी बात है। अब बढ़ते हैं आगे। तो कमर्शियल क्रू प्रोग्राम क्या है, जिसके तहत प्राइवेट सेक्टर नासा के साथ पार्टनरशिप करता है, वो उनके एस्ट्रोनॉट्स को ले जाता है। इससे क्या होता है, कमर्शियल मार्केट क्रिएट होता है और नासा का खर्च बचता है और प्राइवेट कंपनीज को टेक्नोलॉजी और नो how भी मिलती है। तो बोइंग स्पेस एक्स का नाम जैसे मैंने आपको पहले बताया, इसके थ्रू प्राइवेट कंपनीज इन्वॉल्व हो रही हैं। और पिछले साल मई में डेमो टू टेस्ट फ्लाइट हुई थी, जिसके अंदर दो एस्ट्रोनॉट को ले जाया गया था इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन तक। तो अब ये टेस्ट फ्लाइट जब हुई थी, इससे पता लगा था कि हाँ, स्पेस एक्स के पास ये कैपेसिटी है कि वो एस्ट्रोनॉट्स को इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन तक ले जा सकते हैं। तो स्पेस एक्स के जो कैप्सूल्स हैं वो सक्सेसफुल हैं। डेमो टू के बाद क्रू वन मिशन लॉन्च हुआ था नवंबर में, उसके बाद ये क्रू टू मिशन है। तो क्रू वन पहला ऑपरेशनल फ्लाइट थी जो कि फाल्कन नाइन रॉकेट से हुई थी, जो आईएसएस तक गई थी, यानी इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन तक, राइट। ये दूसरा मिशन है विच इज क्रू टू, जिसके अंदर एस्ट्रोनॉट्स को ले जाया गया कहाँ, इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन तक। खास बात यह है कि क्रू टू मिशन में सिर्फ नासा के ही एस्ट्रोनॉट नहीं है। नॉर्मली क्रू वन में नासा के एस्ट्रोनॉट थे। क्रू टू के अंदर नासा की जो पार्टनर्स हैं जैसे जापान या ईयू, उनके मेंबर्स भी गए हैं। तो ये दिखाता है कि बाकी देशों की स्पेस एजेंसी का भी कॉन्फिडेंस बढ़ गया कि हाँ, ये प्राइवेट कंपनियां भी अपने शिप्स भेज रही हैं, अपने रॉकेट्स भेज रही हैं, तो ये सेफली चीज़ों को वहाँ तक पहुँचा सकती हैं। खास बात यह है कि ये जो मिशन है इसका फोकस क्या है, हमने बात कर ली कमर्शियल प्रोग्राम की, मगर ये जो मिशन है करने क्या जा रहा है भाई, क्यों ले जा रहे हैं एस्ट्रोनॉट को स्पेस तक। तो चार जो आईएसएस एस्ट्रोनॉट जा रहे हैं वो रिसर्च करेंगे टिश्यू चिप्स के ऊपर में। टिश्यू चिप्स असल में जो ह्यूमंस के ऑर्गन्स होते हैं हमारे, उनका एक छोटा सा नमूना होता है, राइट। वो बिल्कुल ह्यूमन ऑर्गन की तरह बिहेव करता है। जैसे लेट से हार्ट को ले लें तो हार्ट का कोई छोटा सा टुकड़ा वो बना के ले जाएंगे जो कि हार्ट की तरह काम करेगा। तो वो स्पेस में जाके स्टडी कर पाएंगे किस तरह वो परफॉर्म करता है, क्या चेंजेस आते हैं। तो इससे जो अफेक्टिव ड्रग्स और वैक्सीन्स हैं जो बनाई जा सकती हैं ताकि जो एस्ट्रोनॉट्स हैं या कुछ ऐसा स्टडी, डिजीज़ को स्टडी करना हो तो वो सब किया जा सकेगा। ये काम है बेसिकली इस मिशन में रिसर्च का फोकस ये होगा। कौन से किसकी हम बात करें, क्रू टू मिशन। तो ये क्रू टू मिशन के अंदर जो आपके एस्ट्रोनॉट्स गए हैं ये उनके विवरण है, कौन कौन से थे। हमें नाम याद करना इंपॉर्टेंट नहीं है, हमें पता होना चाहिए कौन कौन था। जैसे ईएसए के एस्ट्रोनॉट थे, यूरोपियन स्पेस एजेंसी के, और जाक्सा के जो जापान के थे। बाकी दो नासा के एस्ट्रोनॉट थे ही। किस कंपनी ने लॉन्च किया, स्पेस एक्स ने।
कल ब्लैक फंगस इन्फेक्शन के बारे में है। दिल्ली के हॉस्पिटल्स में इस प्रकार के इन्फेक्शन वाले पेशेंट्स की संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। चिंता का विषय है। इसे कोविड इंड्यूस्ड कहा जा रहा है। मतलब ऐसे पेशेंट जो कोविड से रिकवर हो चुके हैं उनमें ये इन्फेक्शन ज़्यादा देखा जा रहा है। क्या है पूरा मामला? फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये एक फंगल इन्फेक्शन है जिसे म्यूकर माइकोसिस भी कहा जाता है। इसे पहले एक और नाम से पुकारा जाता था, that was zygomycosis, but popular नाम म्यूकर माइकोसिस है। काफ़ी सीरियस और रेयर फंगल इन्फेक्शन है, किसी को कभी भी नहीं होता, बट होने के बाद काफ़ी फैटल होता है। कैसे होता है ये? ग्रुप ऑफ मोल्ड्स हैं जिसको कॉज करते हैं, जिन्हें म्यूकर माइसेट्स कहा जाता है। म्यूकर माइसेट्स, ये मोल्ड्स क्या होते हैं? आपने कई बार देखा होगा ब्रेड में इस प्रकार की फफूंदी लग जाती है, इन्हें ही मोल्ड कहा जाता है। ये Environment में लगभग हर जगह होते हैं, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि ये हर व्यक्ति को इन्फेक्ट करते फिरते हैं। यूजुअली ये ऐसे लोगों को इन्फेक्ट करते हैं जिनको पहले से ही कोई हेल्थ प्रॉब्लम हो, वो मेडिसिन्स ले रहे हों, उनकी बॉडी बहुत ज़्यादा वीक हो और जर्म्स से फाइट करने की उनकी एबिलिटी उनकी बॉडी की कम हो। कोविड नाइन्टीन में हमें पता है कि कई तरीके का मेडिकेशन किया जाता है, बॉडी काफ़ी ज़्यादा वीक हो जाती है। इन that case इस फंगल इन्फेक्शन के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। एक और मामला है, जब कोविड नाइन्टीन को ट्रीट किया जाता है तो स्टेरॉइड का इस्तेमाल किया जाता है इन्फ्लेमेशन को कम करने के लिए। इसकी वजह से भी बॉडी इस प्रकार के फंगस इन्फेक्शन के लिए ज़्यादा एक्सपोज हो जाती है। सिम्टम्स की बात करें तो चेहरे का सुन्न हो जाना, एक नाक का बंद हो जाना, आंखों में स्वेलिंग होना, पेन होना, ये सब इसके सिम्टम्स हैं। वैसे ये बॉडी के किसी भी पार्ट को इन्फेक्ट कर सकता है, लेकिन अच्छी बात यह है कि ये कॉन्टेजियस नहीं है, मतलब एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति को नहीं फैलता, लोगों से एनिमल तक नहीं जाता, तो ये एक पॉजिटिविटी आप कह सकते हैं। इसमें मोर्टेलिटी रेट भी काफ़ी ज़्यादा होता है, 50% तक का मोर्टेलिटी रेट होता है, जो कि डेफिनेटली काफ़ी हाई है। ट्रीटमेंट के लिए एंटी फंगल मेडिसिन्स का इस्तेमाल किया जाता है और अगर अर्ली स्टेज में इसे डिटेक्ट ना किया जाए तो ख़तरनाक होता है। शुरुआत में पता चल गया, ट्रीटमेंट हो गया तो ठीक है, नहीं बाद में विज़न का चले जाना, रोशनी का चले जाना, आँख का, ये भी खतरा रहता है और जान जाने का खतरा भी डेफिनेटली रहता है। जो मेरा नेक्स्ट आर्टिकल है वो लंपी स्किन डिसीज के बारे में है। बिहार की सरकार ने भी एक अलर्ट जारी किया है, एडवाइजरी जारी की है कि ये जो बीमारी है वो काफ़ी तेज़ी से फैल रही है कैटल्स में। Lumpy skin disease viral illness है, मतलब एक जानवर को हुआ है तो आसपास के जानवरों को हो जाएगा। जानवरों के मरने का खतरा बहुत ज़्यादा होता है यूजुअली बफेलोज में। लंपी स्किन डिसीज वायरस इसे कॉज करता है, पॉक्स वायरस है। एक्चुअली में तीन क्लोजली रिलेटेड स्पीसीज हैं पॉक्स वायरस की, उन्हीं में से एक ये है। बाकी की दो हैं सीप पॉक्स वायरस और गोट पॉक्स वायरस। ये पॉक्स वायरस है जिससे ये, जिसका नाम लंपी स्किन डिसीज वायरस है, जिससे ये होता है। सिम्टम्स की बात करें तो बॉडी के ऊपर गांठें बन जाती हैं, नोड्यूल्स कह लीजिए आप। वो 2 से 5 सेंटीमीटर बड़ी हो सकती हैं डायामीटर में, पूरी बॉडी पर हो जाती हैं, सिर पे, गले पे, हाथ पैर पे जो भी कैटल्स हैं, लिम्स में, जेनिटल्स में भी समटाइम्स। जैसे जैसे ये बड़े होते लग, होने लगते हैं, घाव में परिवर्तित हो जाते हैं, उसके बाद वो कैटल धीमे धीमे करके मर जाता है। कोई ऐसा जैसे मॉस्किटोज हैं, फ्लाइज हैं, टिक्स हैं, ये ऐसे जानवरों पर जा रहे हैं जो इन्फेक्टेड है, फिर वो दूसरे जानवर पे गए तो ये उसको हो जाएगा। कोई ट्रीटमेंट नहीं है इसका। इसके अलावा जिस जानवर को डिसीज है उसने पानी पिया, आपने दूसरे को वही पानी पिला दिया तो हो सकता है सलाइवा के थ्रू भी। कोई ट्रीटमेंट नहीं है। प्रिवेंशन या वैक्सीनेशन के माध्यम से हम इसको कंट्रोल कर सकते हैं। ये वैसे एंडेमिक है अफ्रीका का, स्पेसिफिकली वेस्ट अफ्रीका का। 1929 में for the first time identify किया गया था। साउथ ईस्ट एशिया में पहली बार ये बांग्लादेश में आया जुलाई 2019 में। इंडिया में पहला केस इसका अगस्त 2019 में आया था, उड़ीसा के मयूरभंज वाले इलाके में। हमारा जो नेक्स्ट आर्टिकल है वो टू डीऑक्सी डी ग्लूकोज के बारे में है, टू डी जी के बारे में है। DCGI, drug controller general of India ने अभी हाल ही में इमरजेंसी अप्रूवल दे दिया है डीआरडीओ के द्वारा बनाई गई एक दवा के लिए, जो कि कोविड नाइनटीन के जो मॉडरेट टू सीवियर केसेस हैं उनको ट्रीट कर सकता है। इसका नाम टू डी जी है या two deoxy D glucose. Anti covid oral drug है, पाउडर के फॉर्म में है, मतलब हमें इसे इंजेक्शन के साथ नहीं लेना होगा। किसने बनाया है? डीआरडीओ की एक लैब है, institute of nuclear medicine and allied sciences. उन्होंने डॉक्टर रेड्डी लेबोरेटरीज के साथ मिलकर कोलैबोरेशन में इसे डेवलप किया है।
ये वर्क कैसे करता है? पाउडर के फॉर्म में आता है तो पानी के साथ घोल के भी इसे लिया जा सकता है। ये एक्चुअली में ऐसी हमारी बॉडी सेल्स जो कोरोना वायरस से इन्फेक्ट हो जाती हैं, ये केवल जाकर उनको आइडेंटिफाई करके हिट करता है। उसके ऊपर ये एक्यूमुलेट हो जाता है और उसके बाद उस वायरस की ग्रोथ को रोक देता है, क्योंकि जो वायरस होता है वो खुद को रेप्लिकेट करता है, तो ये उसके रेप्लिकेशन को रोक देता है, इसीलिए पेशेंट आसानी से क्योर हो जाता है। ये सिलेक्टिव तरीके से ऐसी सेल्स को चूज करके उन पर एक्यूमुलेट होता है जो कोविड नाइनटीन, ये जो कोरोना वायरस है उससे इन्फेक्टेड होती हैं। इस वजह से ये दवा बहुत ही यूनिक है। सिग्निफिकेंस ये है कि ऐसे पेशेंट्स जो हॉस्पिटल में हैं उनकी रिकवरी काफ़ी तेज हो जाती है इस दवा के इस्तेमाल के बाद। आरटीपीसीआर निगेटिव रिपोर्ट उनकी काफ़ी जल्दी आ जाती है जो स्टैंडर्ड ट्रीटमेंट है उसके कंपैरिजन में। डीसीजीआई की बात करें तो ये ministry of health and family welfare के तहत काम करता है, एपेक्स डिपार्टमेंट है central drug standard controller control organisation का। काम ये है कि दवाइयों वगैरह को लाइसेंस प्रोवाइड करवाते हैं, स्टैंडर्ड्स बनाते हैं कि उनकी मैन्युफैक्चरिंग कैसे की जाएगी, सेल, इंपोर्ट, डिस्ट्रीब्यूशन कैसे होगा इंडिया में। आर्टिकल ओसिरिस रेक्स मिशन के बारे में है। हाल ही में न्यूज में ये आई है बात कि ओसिरिस रेक्स मिशन जो है वो एस्ट्रॉइड बेनू से रिटर्न आ रहा है, वहां से निकल चुका है। हालांकि धरती तक आने में अभी इसे दो साल का समय लगेगा, मतलब ये वापस आ रहा है। तो गया कब था और क्यों गया था? ओसिरिस रेक्स का फुल फॉर्म है origin spectral interpretation resource identification security regolith explorer. तो क्या आपको ये फुल फॉर्म याद रखना है? बिल्कुल नहीं याद रखना। ओसिरिस रेक्स इतना ही काफी है। देखिए 2016 में इस मिशन को लॉन्च किया गया था यूएसए के द्वारा। यूएसए ने पहली बार ऐसी कोशिश की कि वो किसी एस्ट्रॉइड से कोई सैंपल कलेक्ट करके स्टडी करें। बार बार नाम आ रहा है एस्ट्रॉइड का। एस्ट्रॉइड होते क्या हैं? एस्ट्रॉइड स्मॉल रॉकी ऑब्जेक्ट्स होते हैं जो सूर्य के चारों ओर चक्कर लगा रहे हैं। वैसे तो देखिए प्लेनेट की तरह ही होते हैं, बट प्लेनेट से काफी छोटे होते हैं। जब हमारे सोलर सिस्टम का निर्माण हो रहा था तो कई सारा जो डस्ट था वो इकट्ठा होकर प्लेनेट में कन्वर्ट हो गया। कुछ बेचारे छूट गए, वो काफी छोटे थे तो वो प्लेनेट नहीं बन पाए, लेकिन वो प्लेनेट्स की तरह ही सूर्य के चारों ओर चक्कर लगा रहे हैं। यहां पर देखिए ये जो ग्रीन कलर का पाथ है वो एस्ट्रॉइड बेनू का है। अगर आप इस ग्रीन कलर के पाथ को ऑब्जर्व करेंगे तो देखेंगे ये कई बार अर्थ के काफी नजदीक आ जाता है। तो इसी रॉकी ऑब्जेक्ट को स्टडी करने के लिए ओसिरिस रेक्स को भेजा गया था। अब ऐसा भी नहीं है कि बेनू एकमात्र ऐसा एस्ट्रॉइड है जो सूर्य के चारों ओर चक्कर लगा रहा है, इनकी संख्या तो मिलियंस में है। इनफैक्ट एक पूरी एस्ट्रॉइड्स की बेल्ट है जो हमें मार्स और जुपिटर के बीच में मिलती है। एडिशनली एक कुपर बेल्ट है जो कि प्लूटो के भी बाहर मिलेगा, सोलर सिस्टम के बाहर, ये भी सूर्य के चारों ओर चक्कर लगा रहे हैं। अब इस ओसिरिस रेक्स मिशन का उद्देश्य क्या था?
बेनू के ऊपर इस मिशन को भेजकर हमें वहां से कुछ मिट्टी का, पत्थरों का सैंपल कलेक्ट करना था और वापस से अर्थ पर लेकर आना था। सात सालों का लंबा समय लगा है और ये 2023 में कंप्लीट होगा, तो हमें वहां से 60 ग्राम सैंपल मिल जाएगा जो धरती तक आएगा। अब ऐसा भी क्या था कि हमें 60 ग्राम मिट्टी और पत्थर एस्ट्रॉइड बेनू से मंगाना पड़ रहा है, वो भी सात साल का लंबा समय लगा के। क्या यहाँ धरती पे मिट्टी और पत्थर की कमी पड़ गई थी? ऐसा बिल्कुल नहीं है। एक्चुअली में जो एस्ट्रॉइड बेनू है ये बहुत पुराना है। ये तभी बना होगा जब हमारा सोलर सिस्टम बन रहा होगा। बिलियंस ऑफ ईयर्स में इसके कॉम्पोजिशन में कुछ खास चेंजेस भी नहीं आए हैं। तो यहाँ पर कुछ केमिकल्स होंगे, कुछ रॉक्स होंगी जो सोलर सिस्टम के बनने के समय के होंगे। अगर वो हमें मिल जाते हैं तो हमें सोलर सिस्टम, सन, अर्थ और बाकी प्लैनेट्स के बनने के दौरान जो कुछ हुआ होगा उसके बारे में थोड़ी बहुत जानकारी मिल जाएगी। बस इसी उम्मीद में ये मिट्टी और पत्थर हम मंगा रहे हैं। इस एस्ट्रॉइड बेनू में कार्बन की मात्रा बहुत ज्यादा है और कई सारे मिनरल्स हैं। ये एक कार्बोनेशियस एस्ट्रॉइड है, इसी वजह से ये बहुत कम लाइट को रिफ्लेक्ट करता है। सिर्फ चार परसेंट लाइट ये रिफ्लेक्ट करता है जो भी इसको हिट करता है, ये बहुत कम है। अगर आप वीनस के कंपैरिजन में जाएं तो वीनस 65% लाइट रिफ्लेक्ट कर देता है। अर्थ भी जो लाइट अर्थ पे पड़ती है उसका 30% रिफ्लेक्ट कर देता है, ये केवल चार परसेंट करता है। तो आप समझ सकते हैं कि ये काफी सिग्निफिकेंट है, इसके बारे में हमें स्टडी करना चाहिए। यहाँ पर next article national technology day 2021 के बारे में है। देखिए, डे वगैरह यूपीएससी नहीं पूछती, लेकिन सामने आ गया है तो बता देता हूं। अगर आप कभी Science and Tech पे ऐसे वगैरह लिखेंगे तो एक दो लाइन लिखने के काम आ जाएगा। पहली बार 11 मई 1999 में ऑब्जर्व किया गया था ताकि इंडिया की जो साइंटिफिक और टेक्नोलॉजिकल अचीवमेंट है उनको सेलिब्रेट किया जा सके। क्यों 11 मई क्यों? उसके एक साल पहले मई 11 1998 को इंडिया ने कुछ बहुत इंपॉर्टेंट काम किए थे। पोखरन में न्यूक्लियर बॉम्ब को सक्सेसफुली टेस्ट किया था और इंडिया उसके बाद एक न्यूक्लियर पावर बन गया। और पोखरन 2 न्यूक्लियर टेस्ट के दौरान ही हमने न्यूक्लियर वेपन का इस्तेमाल करने के लिए शक्ति वन न्यूक्लियर मिसाइल को भी सक्सेसफुली टेस्ट फायर किया था। इसके लिए जो ऑपरेशन चलाया गया था उसे कोड नेम किया गया था ऑपरेशन शक्ति के नाम से। इतना ही नहीं, इसी दिन इंडिया ने त्रिशूल मिसाइल को भी टेस्ट फायर किया जो कि surface to air short range missile है। At the same time first indigenous aircraft Hansa 3 को भी पहली बार टेस्ट फ्लोन किया गया।
आर्टिकल है वो जियोलाइट्स के बारे में है। As we know India right now COVID nineteen की चपेट में है। भारत में मेडिकल ऑक्सीजन की भारी कमी भी देखी गई और कई सारे पेशेंट्स ने मेडिकल ऑक्सीजन की कमी में जान गंवाई। भारत सरकार लगातार प्रयास कर रही है कि भारत में मेडिकल ऑक्सीजन को ज़्यादा से ज़्यादा प्रोड्यूस किया जाए।
लेकिन मेडिकल ऑक्सीजन को प्रोड्यूस करने के लिए हमें एक चीज की आवश्यकता पड़ती है, दैट इज जियोलाइट्स। इसके पहले कि हम विस्तार से बात करें कि जियोलाइट्स क्या होते हैं, आप एक कीवर्ड अपने दिमाग में बिठा सकते हैं कि ये एल्यूमिनियम के सिलिकेट्स होते हैं जिनका इस्तेमाल मेडिकल ऑक्सीजन के प्रोडक्शन में किया जाता है। कैसे और क्यों किया जाता है that we will understand. Before that context ये है कि एयर इंडिया ने अपनी पहली फ्लाइट को स्टार्ट कर दिया है। चूंकि हमें ज़्यादा ऑक्सीजन का प्रोडक्शन करना है तो हमें ज़्यादा जियोलाइट्स की भी आवश्यकता पड़ेगी। इसके लिए सरकार कई सारे अन्य देशों से जियोलाइट्स को इंपोर्ट कर रही है। तो एयर इंडिया ने अपना ये काम अभी स्टार्ट कर दिया है, दैट्स वाई ये पूरा मामला न्यूज़ में आया। देखिए, जियोलाइट्स का इस्तेमाल करके मेडिकल ऑक्सीजन बनाने के लिए जिस तकनीक को इस्तेमाल किया जा रहा है उसे नाम दिया गया है प्रेशर स्विंग एड्सॉर्प्शन प्रोसेस। इस तकनीक को डेवलप किया जा रहा है डीआरडीओ के द्वारा। इसके बारे में अभी हम विस्तार से बात करेंगे, जिसमें जियोलाइट का इस्तेमाल मॉलिक्यूलर सीव के रूप में किया जाता है। सीव का मतलब समझते हैं छलनी, जिसका इस्तेमाल आप घर में चाय को छानने के लिए करते हैं। मतलब जियोलाइट कुछ छानता होगा। क्या छानता है? ऑब्वियसली ऑक्सीजन को छानता है, बाकी की गैसेस को रोक देता है और ऑक्सीजन को छान के बाहर कर देता है। जियोलाइट्स इस तरीके से एड्सॉर्बेंट मटेरियल की तरह कर-, वर्क करते हैं बिकॉज ये बाकी की गैसेस को सोख लेते हैं। ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेटर्स में भी जियोलाइट्स का इस्तेमाल किया जाता है। इस पे प्रेशर दिया जाता है। जब हम ज़्यादा प्रेशर देते हैं, जिस भी टैंक में जियोलाइट का इस्तेमाल किया जाता है, तो इसका जो सरफेस एरिया है वो बढ़ जाता है। सरफेस एरिया बढ़ने की वजह से ये ज़्यादा नाइट्रोजन को सोखने की क्षमता रखने लगता है। तो ऑक्सीजन कॉन्सेंट्रेटर में भी यही काम करता है, नाइट्रोजन को सोख लेता है और बाकी ऑक्सीजन को बाहर कर देता है पेशेंट्स के यूज़ के लिए। जैसे कि हम बात कर रहे थे कि प्रेशर स्विंग एड्सॉर्प्शन प्रोसेस का इस्तेमाल किया जाता है। आप आसानी से समझ सकें इसलिए पहला शब्द है प्रेशर। इस तकनीक में प्रेशर का इस्तेमाल किया जाता है। समझेंगे क्यों किया जाता है। स्विंग, क्योंकि जिस तरीके से ऑक्सीजन जनरेटिंग प्लांट्स का स्ट्रक्चर होता है, एक एयर का स्विंग क्रिएट हो जाता है, सर्किल क्रिएट हो जाता है। एड्सॉर्प्शन समझ में आ गया है, इसमें जियोलाइट का इस्तेमाल करते हैं जो बाकी गैसेस को सोखता है। प्रेशर का हम इस्तेमाल करते हैं ताकि बाकी गैसेस को अलग किया जा सके और ऑक्सीजन को निकाला जा सके। ऐसा करते वक्त हम नियर एम्बिएंट टेम्परेचर को यूज कर सकते हैं, आसपास जो हमारा टेम्परेचर है उसका ही इस्तेमाल हो जाता है। एड्सॉर्बेंट मटेरियल के लिए जियोलाइट्स के अलावा एक्टिवेटेड कार्बन का भी इस्तेमाल किया जाता है। हाई प्रेशर में ये बाकी की गैसेस को ट्रैप कर लेते हैं और ऑक्सीजन को बाहर कर देते हैं। ये प्रक्रिया काम कैसे करती है आप इस इमेज में देख सकते हैं। ऐसा करने के लिए हमें दो टैंक्स की आवश्यकता पड़ेगी। दो टैंक्स नहीं भी हो तो काम चल जाएगा, लेकिन प्लांट्स में दो टैंक यूज किए जाते हैं ताकि ये प्रक्रिया कंटिन्यूअस रहे और इसमें ब्रेक ना लगे। होता क्या है देखिए, ये दो टैंक्स हैं, यहाँ पर नीचे दोनों टैंक्स में हम जियोलाइट्स लगा देते हैं। यहाँ से जाएगी हवा, ड्राई एयर जब यहाँ पर एंटर करेगी तो जियोलाइट नाइट्रोजन को और बाकी की गैसेस को रोक लेगा और जो शुद्ध ऑक्सीजन है ये ऊपर निकल जाएगी। इसके बाद इसे हम बाकी यहाँ पर किसी टैंक में स्टोर कर लेंगे।
जब थोड़े समय के बाद ये जियोलाइट्स सैचुरेट हो जाएंगे, नाइट्रोजन को सोखने की क्षमता इनकी खत्म हो जाएगी, तो हमें नाइट्रोजन को यहां से रिलीज करना होगा। यहां से हम प्रेशर 5 से 10 बार का मेंटेन करेंगे। जैसे ही हम यहां से नाइट्रोजन को रिलीज करके बाहर करेंगे तो यहां पर प्रेशर कम होने लगेगा। जैसे ही यहां पर प्रेशर कम होने लगेगा फिर ऑक्सीजन जनरेशन की जो प्रक्रिया है वो रुक जाएगी। मतलब नाइट्रोजन को रिलीज करते वक्त हमें कुछ समय के लिए इस टैंक को फ्री करना होगा, यहां पर ऑक्सीजन नहीं बन पाएगा। उस समय ऑक्सीजन जनरेशन की प्रक्रिया रुके नहीं, इसीलिए हम इस जगह को ब्लॉक करेंगे और ड्राई एयर की सप्लाई इधर छोड़ देंगे। यही सारी प्रक्रिया इस टैंकर में रिपीट होगी। यहां पर ऑक्सीजन बनेगी और यहां इस टैंक में आके स्टोर हो जाएगी। जब हम इस टैंक में से अगेन नाइट्रोजन को यहां से रिलीज करेंगे और इस जगह पे प्रेशर गिरने लगेगा तो हम इस टैंक को फ्री कर देंगे और इसका इस्तेमाल करने लगेंगे। तो दोनों टैंक्स अल्टरनेटिवली इस्तेमाल होते हैं और एयर की एक स्विंग क्रिएट हो जाती है ऐसे करके। इसीलिए इस पूरी प्रक्रिया को प्रेशर स्विंग एड्सॉर्प्शन प्रोसेस कहा जाता है। लगातार ऑक्सीजन की सप्लाई बनी रहे इसीलिए दो टैंक्स का इस्तेमाल किया जाता है। I hope आपको समझ में आ गया। बात करते हैं जियोलाइट्स की। ये माइक्रोपोरस होते हैं, छोटे-छोटे इसमें छेद होते हैं जो ऑक्सीजन को छनने देते हैं। 3 dimensional crystalline solid aluminium silicate होता है। ये एल्यूमिनियम का सिलिकेट होता है, मैंने आपको सबसे पहले बता दिया था। छोटी-छोटी ओपनिंग्स होती हैं, छोटे-छोटे छेद होते हैं जो बड़े मॉलिक्यूल्स को रोक लेते हैं और छोटे मॉलिक्यूल्स को ऑक्सीजन को बाहर जाने देते हैं। जियोलाइट वैसे हमें नेचुरली भी मिल जाता है, इसके अलावा हम इसे सिंथेसाइज करके लैब में भी बना सकते हैं। जियोलाइट्स काफ़ी स्टेबल होते हैं, ये किसी भी इन्वायरमेंटल कंडीशन से खुद को प्रभावित नहीं होने देते, रेजिस्ट करते हैं। इसका मेल्टिंग पॉइंट भी बहुत हाई होता है, 1000 डिग्री सेल्सियस के ऊपर टेम्परेचर होगा तभी ये गलेंगे, नहीं तो गलेंगे नहीं। और ये जलते नहीं हैं, बहुत हाई प्रेशर भी ये बर्दाश्त कर सकते हैं और उसको रेजिस्ट भी करते हैं। हालांकि जब प्रेशर बहुत ज़्यादा पड़ता है तो सरफेस एरिया डेफिनेटली इनका बढ़ जाता है। ये डिजॉल्व नहीं होते पानी में, किसी भी इनऑर्गेनिक सॉल्वेंट में ये डिजॉल्व नहीं होते। जियोलाइट्स रिएक्टिव नहीं होते, हम इन्हें नेचुरली अकरिंग मिनरल्स के फॉर्म में पा सकते हैं, इसीलिए ये Environment को नुकसान भी नहीं पहुंचाते। कुछ ऐसे दिखते हैं जियोलाइट्स, अगर आप इन्हें देखना चाहें तो कई और इसके फॉर्म्स हो सकते हैं, बट एक इमेज मुझे यहाँ पे मिल गई थी तो मैंने आपके लिए रख दी है जियोलाइट की, ठीक है।
अगली इंपॉर्टेंट न्यूज़ है वाइट फंगस के बारे में। पटना बिहार में चार नए वाइट फंगस के केसेस आए हैं, जिन्हें कैंडिडियासिस भी कहा जाता है। ऑलरेडी हम ब्लैक फंगस से ही परेशान थे, एक नया फंगस आ गया है वाइट फंगस। तो पहले जो ब्लैक फंगस था उसके बारे में बेसिक सी मैं आपको इन्फॉर्मेशन दूंगा जो आपने ऑलरेडी कवर करी होगी। ब्लैक फंगस में होता क्या कि नाक से ब्लैक मकस निकलने लगता है या फिर आपकी आंखों के नीचे दर्द होने लगता है। और आपने देखा होगा काफ़ी सारे न्यूज़ रिपोर्ट्स में ऑलरेडी कि वो बिल्कुल एक फंगस सेटअप पूरे चेहरे के ऊपर तक हो जाता है। तो ये था ब्लैक फंगस। अब एक नई समस्या वाइट फंगस की आ रही है। अब ब्लैक फंगस के केस में ऐसा था कि बाहर ब्लैक मोल्स होते हैं हमारी आसपास Environment में, और जो कोई इन्फेक्टेड हो जाते हैं उनकी इम्यूनिटी इतनी घट जाती है क्योंकि हमने स्टीरॉइड लिए होते हैं इम्यूनिटी घटाने के लिए, तो हमें ब्लैक फंगस हो जाया करते थे। लेकिन अभी कुछ फंगस के केसेस वाइट क्या हैं, अब ये वाइट फंगस क्या है? तो वाइट फंगस की समस्या ये है कि ये एक तरह का फंगस जिसे कैंडिल, कैंडिडा भी कहते हैं, ठीक है। तो बस नाम आप याद रखिए कैंडिडा क्या है। कैंडिडा वो एक तरह का फंगस है जो कि बॉडी के इंटरनल एरियाज में रहता है, यानी आपके जबड़े के इलाके में या फिर आपके माउथ के अंदर या गले के अंदर या फिर गट में या फिर वजाइना में, ऐसे पोर्शन में ये पाया जाता है। और यहाँ कोई प्रॉब्लम ऐसा नॉर्मली करता नहीं क्योंकि स्किन के अंदर होता है। लेकिन जब जब हमारी इम्यूनिटी घट जाती है बहुत ज़्यादा, और जो लोग अभी कोरोना से संक्रमित हैं उन वो स्टीरॉइड लेते हैं जो हमारी इम्यूनिटी और घटा देता है, या फिर कोई अगर एड्स से पीड़ित है तो उनकी इम्यूनिटी घट जाती है, तो वो क्या होता है कि ये जब हमारे इंटरनल पार्ट्स में जो कहीं कहीं थोड़ी मात्रा में होते हैं वाइट फंगस, ये काफ़ी ज़्यादा एक्सपेंड करने लगते हैं और ये जाते पहुंच जाते हैं हमारे इंटरनल ऑर्गन्स तक, और हमारी इम्यूनिटी कम रहती है तो हमारे ब्लड स्ट्रीम के थ्रू हमारे इंटरनल ऑर्गन्स तक पहुंच जाते हैं, जिसमें हार्ट, किडनी, ब्रेन वगैरह तक हो गए, और फिर वहाँ बहुत तेज़ी से इन्फेक्शन फैलाते हैं ये, जिससे हमें हो जाती है कैंडिडा एल्बिकेंस, मतलब वाइट फंगस वाला इन्फेक्शन। तो ये इन्फेक्शन क्यों हो रहा है भाई? लो इम्यूनिटी है इसीलिए, और ज़्यादा रिस्क पे इस पे रहते हैं बच्चे और औरतें। तो ब्लैक फंगस की तरह ये भी जिनका इम्यून सिस्टम खराब है उन्हीं को प्राइमरली होता है, जैसे कि डायबिटीज़ अगर है, किसी का कोई ट्रांसप्लांटेशन हुआ है, एड्स हुआ है, तो ऐसी ऐसी टाइम में जब बॉडी की इम्यूनिटी कम होती है तब ज़्यादा ये हो जाता है, इसलिए बहुत ही खतरनाक हो सकता है ये। अभी कम लेवल पे आया है ये, और इसकी जो सिम्टम्स है वो ऑलमोस्ट कोविड की तरह ही हैं, और चेस्ट इन्फेक्शन पहुंचाता है क्योंकि वाइट फंगस फिर धीरे धीरे लंग्स तक पहुंच जाता है और लंग्स को बुरी तरह इन्फेक्ट कर देता है। इसीलिए किसी को कोविड की रिपोर्ट नेगेटिव आती है लेकिन उसके अंदर वाइट फंगस पाया जा सकता है। तो इसका तरीका है सॉल्व करने का कि सीटी स्कैन कराया जाता है जिससे पता लगे कि आपके लंग्स में क्या सिस्टम है, एक्सरे कराया जाता है और फिर एंटी मेडि-, फंगल मेडिकेशन को दी जाती है। इसकी प्रिवेंशन का तरीका यही है, सैनिटेशन ढंग से की जाए और कोशिश की जाए कि पहले कोविड हो ही ना, राइट। फिर दूसरी बात आती है जो हमने ऑलरेडी ब्लैक फंगस थोड़ा सा कवर किया, which is mucormycosis, जिसके अंतर्गत ब्लैक फंगस ग्रस्त कर देता था इंसानों को, जहां वो आपके अगेन सेम सिनेरियो है कि वो बाहर से आता था, ठीक है, मोल्ड्स बाहर होते थे, वो आके अटैक कर लेते थे व्यक्ति को। यहाँ पे आपके इंटरनल ही कुछ नॉर्मली किसी लोग कुछ कुछ जगहों पे पाया जाता है ये बहुत कम मात्रा में, पर क्योंकि इम्यूनिटी खत्म हो चुकी होती है तो वो आपके ऊपर अटैक कर देते हैं। अगला एक फॉरेस्ट डिजीज़ जो कि काफ़ी न्यूज़ में रहा था, कोविड के टाइम पर ही ये भी आया था, के एफ डी यानी क्यासनूर फॉरेस्ट डिजीज़। ये काफ़ी न्यूज़ में भी रही थी क्योंकि बढ़ते हुए देखा गया था इसको। तो क्या है क्यासनूर फॉरेस्ट डिजीज़ के एफ डी? असल में ये एक डिजीज़ है जो स्पेसिफिकली इंडिया के वेस्टर्न घाट्स और कर्नाटक के क्यासनूर फॉरेस्ट में होती है। तो क्यासनूर फॉरेस्ट डिजीज़ वो डिजीज़ है जो क्यासनूर फॉरेस्ट से बनकर आई है और काफ़ी ज़्यादा फैलती है, कई लोगों की मौत भी होती है, पाँच सौ छः सौ लोग इसमें इन्फेक्ट हो जाते हैं। और इसको लेकर आई सी एम आर ने एक नया एनालाइज़र बनाया है, एक नया किट तैयार किया है ताकि वो ढंग से प्रोसेस कर सके और डायग्नोस कर सके बच्चा ये बीमारी हो रही है या नहीं हो रही, क्या है ये बीमारी। It is also known as monkey fever, क्योंकि ये बंदरों से इंसान में फैलता है, किसी मरे हुए बंदर से या किसी इन्फेक्टेड बंदर के काटने से किसी व्यक्ति को ये हो सकता है। तो ज़्यादा स्प्रेड आउट नहीं है, मोस्टली वेस्टर्न घाट के कुछ रीजन में ही बीमारी पाई जाती है, पर काफ़ी खतरनाक क्योंकि इसका कोई इलाज नहीं है।
इसकी वैक्सीन हालांकि है। तो ये खास बात यह है कि ये जो नया किट बनाया गया, पहले ये देख लेते हैं। ये किट आईसीएमआर ने डेवलप किया है। आईसीएमआर की जो नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी है उन्होंने इसे डेवलप किया है। ये एक एनालाइजर है जो प्रोसेस करेगा कि भाई क्या है ब्लड सैंपल्स को और बताएगा आपको कि ये डिजीज़ है भी या नहीं। तो इसको लेके फ़ायदा ये है कि जल्दी डायग्नोसिस हो सकेगा ताकि पेशेंट को मैनेज किया जा सके और कंट्रोल किया जा सके। तो ख़ास बात, ये डिजीज़ कहाँ से फैली है, it is क्यों क्यासनूर फॉरेस्ट डिजीज़ कहा जाता है इसे, इसे क्यासनूर फॉरेस्ट डिजीज़ वायरस पूरा इसका नाम है, जो कि इंसानों और बंदरों को इम्पैक्ट करता है। और 1957 से स्टार्ट हो चुका है ये, और वेस्टर्न घाट्स के लिए बहुत बड़ी समस्या रही है ये, क्योंकि मंकी, बर्ड्स और रोडेंट्स से थ्रू फैलता है। तो पर तभी फैलता है जब आपको कोई काट ले या आप किसी जानवर के, के आ, संपर्क में आ जाए जो कि जो कि ऑलरेडी या तो डेड है या बीमार है। तो इसलिए लिमिटेड है, पर काफ़ी खतरनाक है, इसका ऐसा इलाज नहीं है। और इसकी वैक्सीन हालांकि है। अगेन वैक्सीन होना और इलाज होना डिफरेंट थिंग्स। जैसे कोविड की वैक्सीन है, लेकिन कोविड होने के बाद उसका इलाज तो संभव थोड़ा मुश्किल है। तो उसी प्रकार से वैक्सीन मतलब होता है प्रिवेंशन। तो उस इलाके के लोगों को पहले ही वैक्सीनेशन वैक्सीनेट किया जाता है इससे बचाने के लिए, यानी मंकी फीवर से। तो अगर आपसे क्वेश्चन आए what is monkey fever, तो क्यासनूर फॉरेस्ट डिजीज़ का नाम आप ले सकते हैं। It is a type of monkey fever, right. और इसके लिए जो सेरोलॉजिकल टेस्टिंग की जाती है उसका नाम है ELISA, which is enzyme linked immunoabsorbent serologic assay, right. ये पूरा नाम आपको पता हो ना हो, पर आपको ये पता होना चाहिए कि टेस्टिंग किस चीज़ से की जाती है। एलिसा जैसे एड्स की टेस्टिंग के लिए कौन सा इस्तेमाल किया जाता है डायग्नोस्टिक टूल, क्या आपको याद है? तो कुछ चीज़ें जो पता होनी चाहिए मैं आपको पॉइंट आउट कर रहा हूँ, वो चीज़ें ज़रूर आप कोशिश करिए कि आपको याद रहे कि एफडी क्या है, क्या ये इंसानों से इंसानों में फैल रहा है, अभी तक तो नहीं, और कहाँ किस रीजन में ये ज़्यादा फैलता है, ताकि ऐसे क्वेश्चन आए तो आप फंसे ना, राइट। ये इसका स्ट्रक्चर है कि पहले एक जानवर को होगा, फिर कैसे दूसरे रोडेंट या बंदरों को हो जाता है, उनसे फिर इंसानों तक फैल जाता है।
येलो फंगस के बारे में है। तो ब्लैक एंड व्हाइट फंगस की अपार सफलता के बाद आपके लिए पेश है येलो फंगस। अब ये हैं कौन भाई साहब, इनके बारे में हमें थोड़ा समझना पड़ेगा। बिफोर that context क्या है। कोविड नाइन्टीन के जो पेशेंट्स हैं उनमें रिकवरी के बाद कई तरीके की प्रॉब्लम्स देखी जा रही हैं। गाजियाबाद में अभी हाल ही में एक केस डायग्नोज किया गया है जिसमें येलो फंगस का जो इन्फेक्शन है उसे डिटेक्ट किया गया। इसके बाद चिंता बढ़ी क्योंकि बिफोर that जो ब्लैक फंगस है वो काफ़ी बुरी तरीके से लोगों को इन्फेक्ट कर रहा है, उसमें जान जाने का खतरा भी बहुत ज़्यादा होता है। उसके बाद वाइट फंगस का इन्फेक्शन देखा गया। नाउ अब एक नए प्रकार का फंगस, अब बीमारी भी सतरंगी होने लगी है तो समस्या तो बढ़ेगी। जो येलो फंगस है इसे म्यूकर सेप्टिक के नाम से भी पुकारा जाता है। फंगल इन्फेक्शन है। मेडिकल एक्सपर्ट्स का ये मानना है कि जनरली ये इंसानों में नहीं होता, रैदर रेप्टाइल्स में होता है, वो जमीन पे रेंगने वाले जीव। कारण क्या है?
अच्छा खाना ना मिले, हाइजीन पुअर हो, हाई लेवल ऑफ ह्यूमिडिटी अगर वो 30 से 40% के रेंज में है तो, अगर हम बासी खाना खा रहे हैं उसमें अगर कोई दिक्कत आ गई, या फिर हमने खाने को सही तरीके से डिस्पोज नहीं किया, तो वहाँ पर भी इस फंगस के आने की संभावना बनी रहती है। जो अभी प्रॉब्लम आ रही है वो इसलिए है बिकॉज कोविड नाइन्टीन जो पेशेंट्स हैं उनमें इन्फ्लेमेशन को कम करने के लिए एस्ट्रॉइड्स का इस्तेमाल किया जाता है। बाद में इसकी वजह से वो इन इन्फेक्शंस को लेकर ज़्यादा वल्नरेबल हो जाते हैं। ये प्रॉब्लम आ रही है। सिम्टम्स क्या हैं? लेजीनेस फील होगी, भूख या तो कम लगेगी या लगेगी ही नहीं, और वेट लॉस शुरू हो जाएगा। सीरियस केसेस में बॉडी के कई पार्ट से जो पस है वो निकलना शुरू हो सकता है और बहुत धीमे-धीमे हील होने वाले ओपन वाउंड, खुले हुए घाव बनने शुरू हो जाएंगे। कुछ केसेस में नर्क्रोसिस भी देखा गया है, मतलब जो लिविंग टिश्यूज हैं वो अपने टाइम साइकिल के पहले ही खत्म होने लगते हैं। क्या कोई ट्रीटमेंट है? बिल्कुल, एक एंटी फंगल ड्रग है एम्फोटेरिसिन बी, वो इस पे वर्क करती है, इसीलिए इसकी डिमांड भी काफ़ी तेज़ी से बढ़ रही है। येलो फंगस को ट्रीट करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जा रहा है। अभी तक इसके पहले ब्लैक और व्हाइट फंगस के ट्रीटमेंट में भी इसी दवा का इस्तेमाल किया जा रहा है। क्या येलो फंगस ब्लैक और व्हाइट फंगस से ज़्यादा खतरनाक है? येलो फंगस बाकी के जो दो फंगस इन्फेक्शंस हैं जिनकी अभी हम बात कर रहे थे, ब्लैक एंड व्हाइट, उनसे ज़्यादा खतरनाक इस मामले में हो जाता है क्योंकि ये बॉडी में इंटरनली शुरू होता है। अगर वो बॉडी में इंटरनली शुरू हो रहा है तो जब तक ये पूरी तरीके से इन्फेक्ट ना कर दे या अपना प्रभाव जमा ना ले तब तक दिखता नहीं है, पता नहीं चलता। और जब तक इसे डायग्नोज किया जाता है तब तक ये काफी हद तक खतरनाक बन चुका होता है, इसीलिए केसेस क्रिटिकल हो जाते हैं। इस मामले में हम कह सकते हैं कि ये ब्लैक और व्हाइट फंगस की तुलना में ज्यादा खतरनाक है। हमारा next article paediatric inflammatory multi system syndrome के बारे में है, P I M S T S। हाल ही में एक स्टडी में यह बताया गया कि जो बच्चे, जिनको कुछ बच्चों में वैसे ये केसेस देखने को मिल रहे हैं, P I M S T S के सिम्टम्स देखने को मिल रहे हैं, एक्चुअली में केसेस ऐसे पेशेंट्स में आ रहे हैं जिनको माइल्ड या फिर असिम्प्टोमेटिक कोविड नाइनटीन इन्फेक्शन हुआ था, कोरोना इन्फेक्शन हुआ, क्योर हो गया, पता नहीं चला, लेकिन बाद में इस बीमारी के सिम्टम्स देखे गए। P I M S T S एक सिस्टमैटिक डिसऑर्डर है। सिस्टमैटिक डिसऑर्डर का मतलब एक ऐसी बीमारी से है जो शरीर के कई सारे हिस्सों को अफेक्ट करता है या समटाइम्स पूरी बॉडी को, इसीलिए इसे sometimes multi system inflammatory syndrome M I S भी कहा जाता है, क्योंकि ये बॉडी के कई सारे सिस्टम्स को डैमेज कर सकता है। सी इंडिकेट करता है चिल्ड्रन को, कई बार ये एडल्ट्स में होता है तो एम आई एस ए कह दिया जाता है, ए इंडिकेट करता है एडल्ट को। एक रेयर कंडीशन है ये जो कि सार्स कोव टू इन्फेक्शन के साथ एसोसिएटेड है, जोड़ी जाती है। पहली बार इसे अप्रैल 2020 में डिफाइन किया गया। कॉजेज देखिए क्या है, मुझे नहीं पता, इनफैक्ट किसी को नहीं पता, बिकॉज इसके कॉजेज अभी तक क्लियर नहीं है।
लेकिन एक रेयर इम्यून ओवर रिएक्शन हो सकता है, ऐसी संभावना जताई जा रही है। जैसे कि जब कोविड नाइनटीन हो जाता है तो उसके बाद हमारी बॉडी एंटीबॉडीज क्रिएट करती है, तो उसकी अधिकता की वजह से हो सकता है इन्फ्लेमेशन क्रिएट हो रहा हो और इस बीमारी के, इस सिंड्रोम के सिम्टम्स हमें देखने को मिल रहे हैं। सिम्टम्स देखिए इस बीमारी के सिंपल से हैं, fever, rash, eye infection, diarrhoea, stomach ache और नोजिया। कई सारे रेयर केसेस में मल्टी ऑर्गन फेल्योर भी हो सकता है। ये सारी बातें P I M S T S के बारे में। हमारा ये आर्टिकल है नेशनल ए आई पोर्टल के बारे में। वैसे तो एक साल हो गया, एनिवर्सरी है इसकी, जान लीजिए, क्योंकि ये इंडिया में एक इनिशिएटिव है जिससे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को बढ़ावा देने का प्रयास किया जा रहा है। पोर्टल है, मई 2020 में लॉन्च किया गया था, तीन लोगों ने मिलकर लॉन्च किया था, मैती, एनईजीडी और नैसकॉम। फुल फॉर्म बताना पड़ेगा, चलिए बता देता हूँ। Ministry of electronics and IT MeitY के लिए, एनईजीडी का मतलब है national e governance division. NASSCOM की बात करेंगे तो the national association of software and services companies. Objective क्या है इनका, नाम से ही पता चल रहा है, ऐसा एटमॉस्फेयर क्रिएट करें कि जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का इकोसिस्टम है वो बढ़िया हो और इंडिया की जो एआई में जर्नी है उसमें हम एक्सीलेंस और लीडरशिप अवेल कर सकें। करेंगे कैसे? ये एक प्रकार का वन स्टॉप डिजिटल प्लेटफॉर्म है जहां पे रिसोर्सेज को शेयर किया जाएगा, आपको आर्टिकल्स मिल जाएंगे, स्टार्टअप्स के लिए मटेरियल मिल जाएगा, इन्वेस्टमेंट फंड जो एआई में होना है, रिसोर्सेज, कंपनीज, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशंस सभी यहाँ पे इस प्लेटफॉर्म पे इकट्ठा हो सकते हैं। पोर्टल पे आपको डॉक्यूमेंट्स, केस स्टडीज, रिसर्च रिपोर्ट ये सब मिल जाएंगी, जिससे आपको थोड़ी बहुत जानकारी मिल जाएगी। So that was all about national AI portal.
Recently scientist को सबसे छोटा ब्लैक होल मिला और उसी ब्लैक होल को नाम दिया गया है द यूनिकॉर्न। आज का ये पर्टिकुलर आर्टिकल उसी के बारे में है। ये मिल्की वे में मिलता है। इसका जो मास है वो 3 टाइम्स ऑफ द सन है, जिसकी वजह से इसको मास गैप सिचुएशन में रखा जाता है। जो रिसर्चर्स हैं इसको कहते हैं कि मास गैप कैटेगरी में आ रहा है। अब मास गैप का मतलब क्या है, तो एक तरफ जो न्यूट्रॉन स्टार होते हैं उनका मास होता है 2.2 टाइम्स ऑफ द सन, और दूसरी तरफ जो स्मॉलेस्ट ब्लैक होल अभी तक पाया गया था उसका जो मास था वो 5 टाइम्स द सन था। और इसी वजह से जब आप एक ऐसा ब्लैक होल देखते हैं जिसका मास 3 टाइम्स ऑफ सन है, तो वो बीच की कैटेगरी में, मास गैप की कैटेगरी में फॉल करता है, मतलब कहीं इन द मिडिल फॉल कर रहा है द यूनिकॉर्न. अब हम ब्लैक होल के बारे में जानकारी ले लेते हैं। तो स्पेस में एक ऐसी जगह है ब्लैक होल जिसका ग्रेविटी पुल बहुत ज़्यादा होता है, इतना ज़्यादा कि रोशनी भी उसके सामने से निकले तो उसको भी ये खींच लेता है, या फिर रोशनी भी उससे बाहर नहीं निकल सकती। ये क्यों होता है? क्योंकि बहुत छोटी सी जगह में बहुत सारे मैटर को स्क्वीज कर दिया जाता है। ये ब्लैक होल अक्सर जब बनता है जब एक स्टार डाई करता है। जैसे हमारा सन है वो एक स्टार है, जब वो डाई होगा, जब वो मरेगा, मतलब उसके अंदर का जो एक फ्यूजन रिएक्शन है वो खत्म होगा, तब वो ब्लैक होल में तब्दील हो जाएगा। तो वो इनविजिबल हो जाता है, साथ में इलेक्ट्रोमैग्नेटिकली डार्क हो जाता है। अब ऐसे सिनेरियो में अगर आपको ब्लैक होल देखना है, ब्लैक होल के फिनोमिनास को ऑब्जर्व करना है, तो उसके लिए आपको स्पेशल टेलीस्कोप की जरूरत पड़ेगी जिसमें स्पेशल टूल्स हो।
ये पर्टिकुलर टूल्स जो होते हैं इन्हीं से ऑब्जर्व करा जाता है ब्लैक होल को। अब ब्लैक होल जो है वो अलग-अलग साइज के बड़े और छोटे हो सकते हैं। पर्टिकुलरली अगर हम बात करें तो तीन कैटेगरीज हैं ब्लैक होल की। पहला स्टेलर, दूसरा सुपरमासिव और तीसरा इंटरमीडिएट मास। तो हम जिसकी बात कर रहे हैं द यूनिकॉर्न, वो स्टेलर कैटेगरी में आता है और यूनिकॉर्न के तरीके के ही, यूनिकॉर्न जैसे ही बहुत से stellar mass black hole Milky Way में है। अब इस पर्टिकुलर ब्लैक होल का क्या सिग्निफिकेंस है, ब्लैक होल्स का इन जनरल क्या सिग्निफिकेंस है? पहली बात तो हमें डार्क मैटर के बारे में पता चलता है, किस तरीके से इसका डिस्ट्रीब्यूशन उसके बारे में पता चलता है, हैवी एलिमेंट्स का प्रोडक्शन और डिस्ट्रीब्यूशन पूरे कॉस्मोस में किस तरीके से है इसके बारे में पता चलता है। मैग्नेटिक फील्ड के ओरिजिन के बारे में भी जो साइंटिस्ट हैं, जो एस्ट्रोफिजिस्ट हैं, वो इसके बारे में पता लगाते हैं। अब जो सुपर मासिव ब्लैक होल्स होते हैं ये एक इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं जब हमें स्टार फॉर्मेशन पढ़ना हो गैलेक्सीज के अंदर, किस तरीके से स्टार फॉर्मेशन हो रहा है उसमें सुपर मासिव ब्लैक होल्स का काम आ गया। एक और इंपॉर्टेंट सवाल है जो 2019 के पेपर में पूछा गया था ग्रेविटेशन वेव्स के बारे में। तो ग्रेविटेशन वेव्स जो है, जिसके ऊपर आइंस्टीन ने थ्योरी दी थी कि जब दो black holes, super massive black holes जब वो टकराएंगे तो उसकी वजह से रिपल्स क्रिएट होती है, जो रिंगिंग पैटर्न क्रिएट होगा, वेव जनरेट होंगी और वेव्स को आप स्टडी कर सकते हैं। उससे आपको उन बॉडी का मास और उनकी स्पिन के बारे में पता चलेगा और यही ग्रेविटेशन वेव जनरेट होती है। इसके लिए बहुत सारे अलग-अलग रिसर्च सेंटर्स भी बने। इंडिया में जो बना है उसको इंडिगो कहते हैं, उसके अलावा लीगो भी आपने सुना होगा। इस तरीके से ये जो ग्रेविटेशन वेव्स हैं इनकी स्टडी के लिए अलग-अलग रिसर्च लेबोरेटरीज अलग-अलग जगहों पर बनी है। ये करंट अफेयर में हमने कवर किया है। तो ये जो जनरल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी है जिसमें ब्लैक होल के बारे में पता चलता है हमें, उससे साइंटिस्ट ने बहुत इन्वेस्टिगेशंस करी हैं और क्वांटिटेटिव एस्टिमेट्स, क्वांटिटेटिव मतलब मास के बारे में पता चल जाएगा ब्लैक होल के, स्पिन के बारे में पता चल जाएगा ब्लैक होल के, और साथ में जो मैग्नेटिक फील्ड रिलेटेड है उसके बारे में जो पैरामीटर रिलेटेड इंफॉर्मेशन है वो हम कलेक्ट कर सकते हैं। तो जैसा मैंने आपको बताया, mass, spin and electric charge, इन तीनों के बारे में हमें पता चल सकता है जब हम ब्लैक होल्स की स्टडी करें। एक और इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट है बेंडिंग ऑफ लाइट। जैसा मैंने आपको बताया कि जब कोई भी लाइट की रे पास होती है ब्लैक होल के पास से तो लाइट रे जो है वो बेंड होती है। अब इसी बेंडिंग की वजह से एक फ़ायदा ये होता है कि उसके पीछे जो ऑब्जेक्ट है, कहाँ से वो लाइट आ रही है, उस सोर्स को भी हम डिटेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि अगर ब्लैक होल में वो एक्सट्रीम ग्रेविटी नहीं होती तो जो लाइट वेव्स हैं वो स्ट्रेट ट्रैवल करती, तो आपको उसके पीछे से जो भी सोर्स है उसके बारे में नहीं पता चलता। लेकिन इस बेंडिंग की वजह से हमें पता चल पाता है कि ये लाइट कहाँ से आ रही है। ये एक इंपॉर्टेंट सिग्निफिकेंस हो जाता है ब्लैक होल का।
तो आज के इस सेशन में बस इतना ही। Thank you very much.